मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगे। मित्रों, वर्ष 2025 में गंगा दशहरा कब है, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में गंगा दशहरा का विशेष महत्व है। गंगा दशहरा हर वर्ष ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष के दसवें दिन मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि आज ही के दिन माता गंगा का धरती पर अवतरण हुआ था। ऐसी मान्यता है कि जो भी लोग इस दिन माता गंगा में सच्चे शुद्ध मन से स्नान करके पूजा पाठ करते हैं, उन सभी के ऊपर माता गंगा का आशीर्वाद प्राप्त होता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। गंगा दशहरा का दिन शुभ माना जाता है, इसलिए आज के दिन कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं। मित्रों, अब गंगा दशहरा के दिन माता गंगा की पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। अब आपको बता दें कि गंगा दशहरा के दिन पवित्र गंगा नदी, तालाब, पोखर आदि में स्नान आदि कर लें और साफ शुद्ध वस्त्र पहन लें। फिर एक लोटे में जल लेकर उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर भगवान सूर्य को अर्घ दें और शाम के समय गंगा नदी में जाकर माता की आरती करें और फिर माता को फूल, दिया, सुपारी, फल और मिठाई आदि चढ़ाएं और माता गंगा से अपने जीवन के लिए सुख समृद्धि की कामना करें और पूजा समाप्त होने के बाद माता गंगा की आरती करें और जरूरतमंद ब्राह्मणों को अपने सामर्थ्य के अनुसार दान दक्षिणा दें। मित्रों, अब गंगा दशहरा पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में गंगा दशहरा 5 जून दिन गुरुवार को मनाया जाएगा। दसवीं तिथि शुरू होगी 4 जून 2025 को रात्रि ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर। दसवीं तिथि खत्म होगी 6 जून 2025 को रात्रि दो बजकर बीस मिनट पर।